आगे अब चलते हैं, किरातार्जुनियम का सामान्य परिचय देखते हैं। आइए सबसे पहले देख लेते हैं विधा क्या है। भाई किरातार्जुनियम भी सेम महाकाव्य ही है, कुछ और नहीं है, ये महाकाव्य है। सर्ग कितने हैं इसमें? भाई देखो रघुवंश में कितने थे? रघुवंश में थे कितने थे? रघुवंश में थे उन्नीस, इसमें एक कम है अठारह, ठीक है, इसमें है अठारह, श्लोक है एक हजार चालीस। कितने हैं श्लोक? एक हजार चालीस है। नायक कौन है इसका? नायक को तो याद ही मत करो, क्यों नहीं करो याद? किरात अर्जुनियम, अर्जुन का नाम आ रहा है, अर्जुन ही नायक है इसका। और किरात कौन है? क्योंकि किरात का नाम आ रहा है तो किरात कौन है? किरात है विलन, विलन मतलब प्रतिनायक है। किरात वेशधारी शिव इसके प्रतिनायक हैं, विलन है। और अर्जुन की पत्नी है द्रौपदी, वो नायिका हो गई। तो देख लो भाई, आपको ज्यादा याद नहीं करना, कुछ चीजें तो अंडरस्टूड हैं। किरात प्रतिनायक है, विलन है, नायक है अर्जुन, किरातार्जुनियम है ना, तो किरात और अर्जुनम, तो किरात अर्जुन। इसके बाद में आगे देखिएगा, इसमें अर्जुन की पत्नी कौन है? भाई स्वयंवर में किसको जीत करके लाया था वो? द्रौपदी को, तो द्रौपदी नायिका है, हीरोइन है, ठीक है। अंगी रस प्रमुख रस कौन सा है? भाई अर्जुन तो युद्ध वाले आदमी है, भाई रामचंद्र जी का होता तो करुण रस मान लेते, लेकिन अर्जुन करुण वरुण वाले आदमी नहीं है, वो तो ठोकने पीटने में विश्वास रखते हैं कि जहाँ मिले और दो चार जो है बाण छोड़ो और निपटाओ। तो इनका अंगी रस प्रमुख रस कौन सा है? वीर रस है। अलंकार कौन सा है? भाई अलंकार देखिएगा, यहाँ पर तीन तो शब्दालंकारों का प्रयोग है, बढ़िया बढ़िया, ठीक है, अनुप्रास आदि। उसके बाद में देख लीजिएगा, <clears throat> अनुप्रास हो गया, यमक हो गया, श्लेष हो गया, ये प्रमुख तीन शब्दालंकार हैं। साठ अर्थालंकारों का प्रयोग है और सात चित्रालंकारों का प्रयोग है। भाई किरात किसका है ग्रंथ? के अब आपको कक्षा में पढ़ाया भी है, किरात किसका ग्रंथ है पता होगा आपको, किरात ग्रंथ है किसका? भाई हमारे भारवी जी का है। हाँ, तो भारवी जी की जो बात ही अलग है, बताया था कि ये तो चित्रालंकार में सिद्धहस्त थे, और भी उल्टे, मतलब जो काम कोई और नहीं कर पाया ऐसे उल्टे सीधे कामों को इन्होंने खूब किया है। हाँ, ऐसे ऐसे इन्होंने आ, मतलब विचित्र विचित्र काव्य की रचना की कि लोग कह रहे हैं कि भैया ये तो बड़ा गजब का ग्रंथ। आगे देखो, रीति कौन सी है? रीति है इनकी पांचाली। पांचाली माने द्रौपदी, ठीक है। तो ये मत समझ लेना कि भैया अच्छा आप गलती कर दोगे, फिर क्या गलती कर दोगे कि वहाँ पर रघुवंश में रीति कौन सी है? वैदर्भी, और यहाँ पर है पांचाली। तो किरातार्जुनीयम हाँ तो ये मत समझ लेना कि वहाँ पर आप लगा दो पांचाली, यहाँ वैदर्भी कर लो। भाई आप समझो अर्जुन की पत्नी कौन है? द्रौपदी। द्रौपदी का नाम क्या है? पांचाली। तो पांचाली रीति का अनुसरण किया है भारवी जी ने। महा महाभारत के वन पर्व से ये ली गई है, वही इसका उपजीव्य है। तो ये याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं कि यहाँ पर सात चित्रालंकार है, तीन शब्दालंकार है, साठ अर्थालंकार है, अंगिरस वीर है, नायक, प्रतिनायक और नायिका आप सबको पता है, सर्ग है अठारह है ये महाकाव्य, रीति इसकी है पांचाली। आगे चलिएगा, अगली स्लाइड में देखो। अच्छा एक चीज़ तो आपको बताना थी, वो भूल गया था, इस स्लाइड में हमने ले लिया कि ये जो है किरातार्जुनीयम बृहत्त्रयी के अंतर्गत परिगणित होता है। बृहत्त्रयी के अंतर्गत परिगणित होने वाला ग्रंथ प्रथम ग्रंथ है किरातार्जुनीयम। क्यों कह रहा हूँ मैं, आप देख लो जरा। बृहत्त्रयी और लघुत्रयी तीन और तीन छह प्रकार के ग्रंथ हैं। इसको आपको याद रखना है, जीवन भर याद रखिएगा आप सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में सी टेट से लेकर के यूपीएससी तक के जितने परीक्षाएँ होती हैं, ये सबसे कॉमन सवाल बन गया है। इतनी बार पूछा जा चुका है कि पूछिए मत। और आपकी मूर्खता होगी कि अगर आप इसको नहीं रट पाए। अब आप कहेंगे साहब कि पाठ्यक्रम में तो लघुत्रयी बृहत्त्रयी था ही नहीं। भैया नहीं है, फिर भी आपको पढ़ना है, क्योंकि सामान्य परिचय में ये सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाती हैं, तो आपको इनको अच्छे से पढ़ लेना है। अब देखिएगा कि देखो बृहत्त्रयी और लघुत्रयी जो है, इसकी ट्रिक क्या है, इसको याद रखना है तो एक नाम याद कर लो, किशन कुमार। फिर से बोल रहा हूँ, किशन कुमार जी को याद कर लो। किशन कुमार जी बृहत्त्रयी और लघुत्रयी में समावेशित हैं। हाँ, इन्हीं में सारी बृहत्त्रयी हैं, इन्हीं में सारी लघुत्रयी हैं। किशन की की से हो जाता है किरातार्जुनीयम, शाह शाह से हो जाता है शिशुपाल वधम, ना से नैषधीय चरितम। किशन हो गया, किशन माने बृहत्त्रयी, ठीक है, किशन माने बृहत्त्रयी। और कुमार, कुमार से आती है लघुत्रयी। कुमार कु, कु से आ जाता है कुमार संभव, माँ, माँ से आ जाता है मेघदूतम, और रा, रा से आ जाता है रघुवंशम। किशन कुमार, किशन कुमार, इसको याद रख लो। किशन माने बृहत्त्रयी, कुमार माने लघुत्रयी। लघुत्रयी के सारे ग्रंथ कालिदास के हैं, महाकवि कालिदास के सारे ग्रंथ हैं लघुत्रयी में। और बृहत्त्रयी में क्या है, तो आप देखो बृहत्त्रयी में जो है अलग अलग कालिदास की रचनाएँ नहीं है, किसकी हैं इसमें सारी की सारी रचनाएँ किसकी हैं। सबसे पहला है किरातार्जुनीयम, हाँ, उसके बाद फिर शिशुपाल वधम, उसके बाद है नैषधीय चरितम।
तो आपको पता भी है कि भाई भारवी जी का जो किरातार्जुनीयम है वो बृहत्त्रयी में पहला स्थान रखता है। क्यों? क्योंकि ये बड़ा उत्कृष्ट ग्रंथ रहा, अच्छे अच्छे इन्होंने प्रयोग ऐसे करे, लोग चौंक गए। हाँ और जब पहली बार ऐसा प्रयोग लब लोग काव्य में ऐसा देखा गया तो सबसे पहले स्थान दिया गया दीर्घता से, प्रौढ़ता से। हाँ और पूर्व प्राचीन भी हैं हमारे भारवी, तो भारवी जी को पहला स्थान दिया गया। फिर कहते हैं कि तावद वह भारवेर भाति यावन माघस्य नोदया, कि भारवी की आभा और प्रतिभा तब तक प्रकाशित रही जब तक माघ का उदय नहीं हो गया। जैसे ही माघ का उदय हुआ, माघ ने अपना शिशुपाल वध लिखा, तब ही भारवी की आभा जो थी, प्रतिभा थी, उसको लोग भूल गए और शिशुपाल वधम माघ को याद करने लग गए। इसलिए माघ को, शिशुपाल वध को स्थान दिया दूसरा, ठीक है। लेकिन इन दोनों के बाद फिर जो है हमारे श्री हर्ष जी भी कम नहीं थे। उन्होंने कहा अच्छा तुम दोनों के आगे अब हम भी हैं, आ जाओ बच्चू। हाँ, तो उन्होंने लिख दिया नैषधीय चरितम। और फिर विद्वानों ने कहा कि उदिते नैषधे काव्ये क्व माघः क्व च भारवी, जैसे ही नैषधीय काव्य का जो है उदय हुआ, वैसे ही कहाँ माघ और कहाँ भारवी, ये दोनों ही पलायित हो गए, पलायन को प्राप्त हो गए। केवल और केवल नैषधीय चरितम ही लोगों के मन मस्तिष्क पे, मानस पटल पर बना रहा। इसीलिए इन तीनों को स्थान दिया है बृहत्त्रयी में। किशन कुमार जी को नहीं भूलिएगा, बड़े सज्जन व्यक्ति हैं, आपका एक नंबर बचा देंगे ये परीक्षा में। हो सकता है दो नंबर का प्रश्न आ जाए, बृहत्त्रयी में कौन से ग्रंथ परिगणित नहीं होते, लो प्रश्न आ गया। दूसरा प्रश्न आ जाए, लघुत्रयी में कौन से ग्रंथ परिगणित नहीं होते, तो दो प्रश्न बन सकते हैं भाई साहब। हाँ, तो आप लोग बड़े अच्छे से तैयारी कर लो। किशन कुमार जी आपके दो नंबर तक बचाने की योग्यता रखते हैं, इनको भूलना नहीं, बड़े उपकारी व्यक्ति हैं ये संस्कृत जगत में, किशन कुमार, ठीक है। तो ये ट्रिक आप याद रखेंगे, आपका काम बन जाएगा। आगे देखिएगा, सामान्य विशेषताएं देखते हैं भाई, इसकी विशेषताएं क्या है। वैसे भी आपको भारवी के परिचय में कुछ कुछ बता दिया गया था। अब देखिए सामान्य विशेषताएं कि ग्रंथ का प्रारंभ कहाँ से हुआ, श्री से हुआ। ग्रंथ का प्रारंभ हुआ है श्री से, कहाँ से? श्री से हुआ है। और सर्ग के अंत में लक्ष्मी शब्द का प्रयोग है। किसका प्रयोग है? लक्ष्मी शब्द का प्रयोग किया गया। मैं अंडरलाइन भी करता जा रहा हूँ। लक्ष्मी शब्द का प्रयोग किया है प्रत्येक सर्ग के अंत में। मंगलाचरण इसका कैसा है? ना तो आशीर्वादात्मक है ना नमस्कारात्मक है। मंगलाचरण है वस्तु निर्देशात्मक। ये कैसा होता है आप सब जानते हैं, सबने पढ़ा हुआ है, फिर भी बता रहा हूँ। वस्तु निर्देशात्मक में ना नमस्कार किया जाता ना आशीर्वाद मांगा जाता, सीधा जाकर के रैपिड एक्शन फोर्स की तरह सीधा जाकर के प्रसंग को उपस्थापित कर दिया जाता है, सीधी अपनी बात को प्रारंभ किया जाता है, फालतू प्रस्तावनाएं नहीं बनाई जाती। आगे देखो, किरातश्च अर्जुनश्च इति किरातार्जुनौ, यहाँ पर इतरेतर द्वंद्व योग समास है, ठीक है।
तो किरातश्च अर्जुनश्च, अरे ये तो देखिएगा क्या कह रहे हैं, किरातश्च अर्जुनश्च, किरात भी और अर्जुन भी। इस प्रकार से किरातश्च अर्जुनश्च इति किरातार्जुनौ तौ अधिकृत्य कृतम काव्यम इति किरातार्जुनीयम। यहाँ पर किरात और अर्जुन को अधिकृत्य करके काव्य लिखा गया, इसको किरातार्जुनीयम कहा है। यहाँ पर क्या है भाई, किरातार्जुनीयम में क्या देखेंगे, किरात और अर्जुन, किरातार्जुन शब्द जो बन रहा था द्वंद्व समास में, उसमें छा प्रत्यय लग गया और छा प्रत्यय तद्धित का प्रत्यय है। फिर आयने ईनियम फड़कचगाम प्रत्यय आदि नाम से छा की जगह ईय हो गया, तो किरात अर्जुन ईय बन गया, बन गया किरातार्जुनीयम। काव्य है ना, तो नपुंसकलिंग में किरातार्जुनी। अब देखो भाई, अर्थ गौरव के लिए बड़ा प्रसिद्ध है, आप सब जानते हैं, भारवेर अर्थ गौरवम। अब इसमें मल्लीनाथ की घंटापथ टीका बहुत प्रसिद्ध है। घंटापथ टीका बहुत सर्व प्रसिद्ध टीका है, विश्व प्रसिद्ध टीका है मल्लीनाथ की टीका। मल्लीनाथ जी बड़े अच्छे व्यक्ति रहे हैं, इन्होंने लघुत्रयी और बृहत्रयी छह ग्रंथों पर टीकाएं लिखी हैं। समझ रहे हैं आप, मल्लीनाथ जी का उपकार भी नहीं भूलिएगा। लघुत्रयी पर भी इनकी टीकाएं हैं और बृहत्रयी पर भी इनकी टीकाएं स्पष्ट रूप से प्राप्त होती हैं। इसके प्रथम तीन सर्ग तो बड़े क्लिष्ट हैं, बड़े कठिन हैं, और इतने कठिन हैं, कठोर हैं कि उनको पाषाणत्रय के नाम से जाना जाता है। जैसे पत्थर होता है, पत्थर कैसा होता है, मुलायम सॉफ्ट तो होता नहीं है, कठिन होता है। हर कोई उसको जो है आप आ, पत्थर जो है बड़ा कठिन लगता है, आप उस पर बैठ जाएंगे पत्थर पर तो आप कहेंगे भैया मुझे बड़ा कड़कपन सा महसूस हो रहा है। गद्दे पर और सोफे पर बैठेंगे टिकेंगे तो आनंद आएगा, पत्थर पर सोएंगे लेटेंगे बैठेंगे तो आपको लगेगा भैया जो है ये तो बड़ा कड़क है, आनंद नहीं आ रहा है। तो पाषाण त्रय बड़े कठिन ग्रंथ हैं, मतलब तीन सर्ग बड़े कठिन हैं, तो उसको क्लिष्ट रूप से है, क्लिष्ट काफी है, इसलिए पढ़ने में समझने में कठिनाई होती है। पंद्रहवें सर्ग में चित्रालंकार का अच्छा अद्भुत प्रयोग है। ये पंद्रहवें सर्ग का ही एक श्लोक हमने लिया है जो विश्व प्रसिद्ध है। ननो ननुन्नो नुन्नो नो नाना नाना नना ननु नुन्नो नुन्नो ननुन्नेनो नानेना न नुन्न नुन्न नुत। देखिए ये जो है इसमें एक ही अक्षर का प्रयोग करके सारा का सारा इन्होंने विशेषता अपने शब्दालंकार की दिखाई है। अब आगे इसका मंगलाचरण देख लेते हैं जो कि वस्तु निर्देशात्मक है। श्रियः कुरूणाम अधिपस्य पालनीं प्रजा सुवृत्तिम यमयुक्त वेदितुम सवर्णलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वने चरः। अब आमने सामने अगर हम पढ़ रहे होते तो आपसे भी इसका पुनः उच्चारण करवाते, अनुवाचन, अनुगायन करवाते, लेकिन कोई बात नहीं है, ऑनलाइन आप अपने घर पर करिएगा वाचन। हाँ तो ये बहुत अच्छा श्लोक है इसका, वंशस्थ छंद में है। अब देखो इसका अन्वय करके देख लेते हैं इसका अर्थ क्या है। कुरुणामधिपस्य श्रियः पालिनीं प्रजासु वृत्तिं वेदितुम यम अयुङ्क्त सवर्णलिंगी वनेचरः विदितः द्वैतवने युधिष्ठिरम समाययौ। अब देखिएगा, कहते हैं शब्दार्थ देख लीजिएगा। कुरुणाम अधिपस्य, जो कुरु देश के, कुरु प्रदेश के जो अधिप हैं, राजा हैं, उनकी श्रिया माने जो लक्ष्मी है, जो राज्य लक्ष्मी है, उस राज्य लक्ष्मी का पालनीम पालन करने वाली कौन? तो कहते हैं प्रजासु वृत्तिम, जो प्रजा के लोगों में जो उनकी प्रवृत्ति है, जो कुरु देश के राजा हैं, उनकी राज्य राज्य लक्ष्मी को पालन करने वाली और प्रजा के लोगों के प्रति उनकी जो प्रवृत्ति है, उसको वेदितुम, उसको जानने के लिए विद धातु ज्ञान अर्थ में है। यम अयुंक्त, यम माने जिसको अयुंक्त माने नियुक्त किया गया था, स वह वर्णलिंगी वर्णलिंगी माने ब्रह्मचारी का लिंग माने धारण, वेश धारण करने वाला, ब्रह्मचारी का वेश धारण करने वाला, ऐसा वह वने चरहा, वने चरती इति वने चरहा, ऐसा वह वने चरा विदितः। विदितः यहाँ पर क्या है? विद धातु में टा प्रत्यय है तो विदितः बन गया, अर्थात जानने वाला। विदित माने जो जान चुका था सब कुछ, ऐसा वह वनेचर द्वैत वने, द्वैत नामक वन में, ये जंगल का नाम है द्वैत वन, द्वैत वन में युधिष्ठिरम समाययौ, युधिष्ठिर के पास में सम आययौ, उनके पास में आया। भाई क्या हुआ कि युधिष्ठिर जो थे उन्होंने अपने एक वनेचर को नियुक्त कर दिया था। वो वन में चरण करता था और गुप्तचर था वो, और ब्रह्मचारी का भेष, साधु संन्यासी का भेष बना करके घूमता था। तो वो जो कुरु नाम अधिपा था, कुरु अधिप था, कौन था? वो था दुर्योधन। दुर्योधन की राज्य लक्ष्मी को और प्रजा के प्रति उसकी कैसी प्रवृत्ति है, शासन व्यवस्था कैसी है, इन सबको जानने के लिए उसको नियुक्त किया था। ऐसा वो विनेचर सब कुछ जान करके विदिता अर्थात जान चुका था, जान करके वह व्यक्ति द्वैत वने, द्वैत वन में युधिष्ठिर के पास में आया, उनको बताने के लिए आया कि देखो साहब ऐसा ऐसा हो रहा है। अब प्रश्न है आपसे, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है युधिष्ठिरा इत्यत्र कहा समासा। अब बताओ फटाफट से, जल्दी से, दो मिनट का समय है। अब आप लोग जितने लोग जुड़े हुए हैं बताइएगा युधिष्ठिरा में कौन सा समास है।
युधिष्ठिरः इत्यत्र कः समासः बताइएगा। तब तक छंद देखते हैं। छंद कौन सा है? छंद है वंशस्थ। जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। हाँ ये जो छंद है, वंशस्थ छंद है, इसमें क्या होता है? एक जगण होता है, एक तगण होता है, एक जगण होता है, एक रगण होता है। चार प्रकार के गण हैं। जगण, तगण, जगण, रगण। जगण, तगण, जगण, रगण, ये चार हैं। जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। याद कर लीजिए इसको, वंशस्थ छंद का लक्षण है। इसी में ये लिखा गया है मंगलाचरण। और ये जो वंशस्थ छंद है, इसमें बहुत बढ़िया रचनाएँ होती हैं, गाने में बड़ी अच्छी लगती हैं। तो आप इसको, इसमें बारह वर्ण होते हैं, एक उसमें क्योंकि चार गण हैं तो चार तीये बारह, इस प्रकार से बारह इसमें अक्षर होते हैं। तो ये आपने इसको देख लिया, इसके बारे में जान लिया। आइए इसकी सूक्तियों को भी जान लेते हैं, कौन कौन सी इसमें सूक्तियाँ हैं। किरातार्जुनीयम की सूक्तियाँ देखिए, प्रमुख प्रमुख सूक्तियाँ। सुदुर्लभाः सर्व मनोहरा गिरः, भाई सर्व मनोहर वाणी तो बड़ी दुर्लभ है। अहो दुरंता बलवत विरोधिता, भाई बलवानों के साथ विरोध जो होता है वो दुरंत होता है, माने बड़े बुरे अंत वाला होता है, अंत अच्छा नहीं होता, माने उसका परिणाम अच्छा प्राप्त नहीं। नवंचनीयाः प्रभवोनुजीवी, नवंचनीयाः प्रभवो अनुजीवी, जो अनुजीवी हैं, नौकर आदि हैं, जिनके अधीन हैं, वो प्रभु जो हैं, ऐसे प्रभु ऐसे उन नौकरों के द्वारा ठगे नहीं जाने चाहिए। अर्थात जो वनेचर आदि हैं, जो नौकर चाकर हैं, जिनको हमने नियुक्त कर रखा है, हाँ, कर्मचारी गण हैं, उनको अपने प्रभु को, अपने स्वामी को किसी प्रकार के संशय में नहीं रखना चाहिए, भ्रम में नहीं रखना चाहिए। गुरुताम नयंती ही गुणाः न संहति, ही वो कहते हैं गुण ही गुरुता को प्राप्त कराते हैं। गुरु जो सॉरी गुरुता जो है माने बड़प्पन प्राप्त होता है, कैसे? गुणों से प्राप्त होता है। आपात रम्या विषया पर्यंत परितापिनः। हाँ अब आगे और देख लीजिए, गुणाः प्रियत्वेधिकृता न संस्तवः। हाँ आगे देखिए, प्रार्थनाधिक बले विपत फला। और देखिएगा इसके बारे में और कई सारी आ, हमारे पास समय है, एक मिनट का बचा हुआ है और सारी की सारी सूक्तियाँ हमें पढ़नी है। व्रजंति ते मूल दिया पराभवम भवन्ति माया विषुयेन मायिनः विचित्र रूपा खलु चित्र वृत्तयः सुलभ सुलभा रम्यता लोके दुर्लभम हि गुणार्जनम सहसा विदिरीत न क्रियाम विवे, विवेक अविवेका परमा पदाम पदम। ठीक है, कामाः कष्टाः हि शत्रवः हितम मनोहारि च दुर्लभम वचः।
वरम विरोधोपि समम महात्मा भी कि मतलब महात्मा लोगों के साथ विरोध भी बड़ा अच्छा होता है। आगे देखो, रम्याणाम विकृतिरपि श्रियं तनोति, भवन्ति गोमायु सखा नदन्तिनः, मात्सर्य रोगोपहतात्मनां हि स्खलन्ति साधुष्वपि मानसान्हि। किमिवावसादकरम् आत्मवतां न्यायाधारा हि साधवा, जन्मिनो मानहीनस्य तृणस्य च समागति। आगे देखो, वस्तुमिच्छति निरापदि सर्वा नैहीनाद परज्यते जनः, पराभवोऽप्युत्सव एव मानिना।